थाना इरादत नगर शेतर में खनन माफिया ने दरोगा को गोली मार कर घायल कर दिया गामीनों के पहुंचने से पहले माफिया भाग गए घायल दरोगा का अस्पताल में इलाज चल रहा है थाना इरादत नगर शेतर में बालू से भरा ट्रेक्टर रोकने पर खनन माफिया का दरोगा निशा मक्तियागी से विवाद हो गया देखते ही देखते मामले ने तूल पकड़ लिया पुलिस का कहना है कि हाता पाई होने के बाद माफिया ने दरोगा को गोली मार दी पैर में गोली लगने के वावजूद भी दरोगा निश्यामक्तियागी माफिया से जूसता रहा जानकारी होने पर आसपास खेतों पर काम कर रहे गिरामिन पहुचे तो माफिया भाग खड़े हुए सूचना पर पहुची पुलिस ने घायल दरोगा को देहली गेट इस्तित एक हॉस्पिटल में भरती कराया जहां दरोगा का इलाज चल रहा है इसकी पहचान कराई जा रही है और जो भी विक्ति है उसको आइडेंटिफाई कराकर कर रहा है खड़न माफी हो जा कोई भी हो अपरादी अपरादी होता है और जो दुशास कदम अनोनों उठाया है एक सब इंस्पेक्टर को गोली मार कर कानून को हाथ लेने में भी कानोनों किया है निश्य तोर्बर योगी सरकार की अंतरगत कोई भी किसी भी इस तरगा विक्ति हो खड़न नहीं होगी और अर्शत्ता का महौल पैदा नहीं होगा योगी जी का आवहान है और पूरे जनता भी चाहती है प्रदेश की खनन को लेकर SSP वबलु कुमार सकत नजर आ रहे हैं SSP ने खनन रोकने के लिए CEO और थाना प्रभारियों को आदेश दिये हैं इसके चलते पुलिस ने खनन माफियां पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है आसिवा बालू लेकर आरे ट्रेक्टर को दरोगा ने सदुपुरा पीपल वाले रास्ते पर रोक लिया इसी बीज माफिया ने गोली मार दी दरोगा को गोली मारने की खबर पर आसपास की गिरामिनों का मजमा लग गया पुलिस गोली मारने वाले माफिया की तलाश में जुट गई है माफिया कई बार आटी और पुलिस पर हमला बोल चुकी है फिर भी खनन थमने का नाम नहीं ले रहा दरोगा को गोली लगने की खबर पर भाज़पा नेता होस्पिटल पहुच गए भाज़पा महानगर अद्यक्ष विजैशिव हरे का कहना है कि योगी सरकार खनन माफिया के खिलाफ अभियान चला रही है खनन माफिया पर कारवाई होनी चाहिए सी नियूस के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट